नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल पर दोस्तों अलसी को रात भर भीगोने से उसमें से हानिकारक फैटिक ऐसी निकल जाता है और मिनरल्स का बोड़ी को अच्छी तरह से फाइदा मिलता है तो यह जानते कि रात भर भीगोकर रखी हुए अलसी को सुबह खाने से क्या-क्या फाइदे होते हैं अलसी में विटामिन्स मेनरल्स ओमेगा थ्री फैटी आइसिल्स के लावा बरपूर फैबर होता है और अलसी को रात भर भीगोने से उसमें से हानिकारक फैटिक कैसे निकल जाता है एम्स दिल्ली की असिस्टेंट डेटीशन र शाम को एक लिटर उगलेवे पानी में तीन चमज अलसी डाल कर रात भर ढख कर रख दें और सुबह पानी से निधार कर उसे अच्छी तरह से मिक्चर करके खा लिए तो यह अब जानते हैं अलसी खाने उसका पानी पीने से क्या फाइदे होंगी कि फाइबर से भरपूर अलसी के बीजवा सेवन पाचन क्रिया को ठीक रखता है अलसी में घोलनशील और अगोलनशील यह दोनों तरह के फाइबर होते हैं जो पाचन पर क्रिया को सुचारु रूप से चलाने में मदद करते हैं दुरस्त पाचन क्रिया के लिए आप किसी स्मूदी यह जलाद में एक से डो तेवल्स पूर अल्सी मिला कर खा सकते हैं इसका सेवन कैंसर के खत्रएं को कम करता है और सहीं सेवन इसका सेवन ऑवेरियन प्रोस्टेट ब्रेस्ट लंग्स और स्किन Χाटर गजातरी को कम करता है कैंसर से बचने के लिए आप दही में भुने हुई LC के बीज मिलाकर खा सकते हैं इसके लवा गेहूं पिसाते समय उसमें थोड़ सी LC मिला सकते हैं ताकि गेहूं में LC मिक्स जोने से सारा परिवार उसका 7 कर सके रोजाना LC का सेवन डियाबिटिश कंट्रोल करने मदद करता है इसके अलावा नियमित रुप से इसका सेवन शुगर लेवल को कम करने में भी मदद करता है इसके लिए आप रोजाना दो चमच भूनी वे LC खाएं और इसके बाद एक से दो गिलास पानी पी लें एकजिमा, ड्राइ स्किन, खुजली, इरेशिज और स्किन अलर्जी जैसी प्रोब्लम्स को दूर करने के लिए आप रोजाना दो चमच अलसी को पर डाइट में शामिल करें स्किन प्रोब्लम्स से रहत पाने के लिए अब अलसी के तेल का इस्तिमाल भी कर सकते हैं वजन कम करना हो या कंट्रोल करना हो अलसी की बीच बहुत फाइदेमन्द है यह बीच आपको दो तरह के मिलेंगे, ब्राउन और गोल्डन इन बीचों का तेल भी आपको असानी से मिल जाएगा अगर आप बीच नहीं खा सकते तो तेल का सेवन भी कर सकते हैं इसके अलावा आप इसे बैकरी फूड, ओट मिल, स्मूधी ड्रिंक्स, पास्ता और सलाध आदी में भी मिलाकर खा सकते हैं रोजाना नेमित रुप से इसका सेवन करने से बाल जढने की समस्या दूर हो जाती है इसके अलावा इसे डेंडर्फ की परशानी भी दूर होती है रोजाना दो चमच भूनी हुए लसी का सेवन इन प्रोबलम्स को दूर करता है और इसके अलावा पिसी हुई अलसी को मैयो नीज या चीज स्प्रेड में मिलाकर सेंड्विच बनाकर भी खा सकते हैं अलसी के बीजों का नीज सेवन बैड कोलिस्टोल और ब्लड प्रेशर को कम करता है इससे आप दिल की बीमारे से बचे रहते हैं दिल की बीमारे से बचे रहते हैं आप सुभे दो चमच भूने वी अलसी की बीजों का सेवन कर सकते हैं मैं लाव में पिरियर्स बंद होने के कारण कई प्रॉब्म आती हो ऐसे में इन प्रॉब्म्स को दूर करने के लिए आप 40 ग्राम पीसी हुई अलसी के बीजो का 7 करें इससे आपको हर परशानी से रात मिल जाएगी तो दोस्ता ये थे अलसी के फाइदे उमीद है आपको ये जानकारी अच्छे लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जूर करें ताकि वो अब इसका फाइदा उठा सकें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारी लेकर आते रहेंगे तो जुड़े रेमेडिय अपडियस के साथ नमस्कार धन्यवाद